रूके रूके अभी इन चीजों का अगर मज़ा लेना है तो आपको मेरे वीडियो में बने रहना पड़ेगा और मैं जो दिखाने वाला हूँ आपको यदि आप उल्वे में रहते होंगे तो इन शारी चीजों का मज़ा ले पाएंगे और यह अभी नया नया तयार हुआ है क साम को घूमने के साथ आप उन चीजों का मज़ा ले सकते हैं जैसे कि आप लोगों को वही चीज दिखाऊँगा जैसे कि यहां पर कुछ यहां देख सकते हैं एक्सरसाइज के लिए बहुत सारी चीजे हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह तो यदि आप उल्वे में रहते हैं तो आप लोगों के लिए यह एक्सरसाइज के लिए बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर आएंगे और इन सारे चीजों का आप लाव उठा पाएंगे तो मैं स हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिजेगा तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे और हम दिखाते हैं कुछ आगे का सीन तो जिस रोड में खड़ा हूँ यह अभी इस रोड यह मेरे बैक साइड जो रिलाइंस की बिल्डिंग दिख रहा है से ऑर ठीक इसके opposite साइड इसके अंदर जाएंगे अप तो यहां पर यह इस रोड बें आपको इस इस रोड में अगर अंदर जाते हैं इस मंदिर दिखाई देगा जो अंदर साइड है और ठीक उसके आगे जाते हैं तो वह रोड आपको मुरावे वह रोड आपको मुरावे गाउं के तरफ लेके जाता है वीडियो थोड़ा काला आ रहा है तो मुझे यही बताना था कि यहाँ पर हर मतलब आपको एक अच्छी चीज है कि यहाँ पर आप लोग सामको टहलने के लिए आ सकते हैं प्लस आपको एक्सरसाइज करने के लिए बहुत सारे चीज़े मिल जाती है आपको तो आप यहाँ पर आके देख सकते हैं और इस सारे चीज़ को यूज कर सकते हैं तो मुझे यहाँ पर यह बात अच्छी लगी और मैं सोचा कि चलो यहाँ पर एक छोटा से वीडियो क्लिप निकाल लेता हूं और मैं यह चोटा से वीडियो आप लोगो कैसा लगा बताईएगा जरूर और तो आसा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा और वोइस क्वाल्टी कम हो सकता है क्योंकि आगे से हवा आ रहा है तो यह वीडियो बताईगा आप लोगो कैसा लगार दीजेगा और चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा लेकिन बाइबाइ मिलते हैं आगे जाके और दिखाते हैं आगे का वीडियो सो बने रहे हैं जग एका मंदिर का नजारा जो सेक्टर 3 में आता है उल्वे नोट सेक्टर 3 तो हमारी वीडियो में बने रहे हम दिखाते हैं आपको सेक्टर 3 कमपने हैं सांकर मंदिर जो मेरे बैक साइड देख रहे हैं तो यहां पर आप दर्सन के लिए आ सकते हैं या फिर साम को यहां पर बहुत धुमने के लिए आ सकते हैं काई पर आ सकते हैं आपको यह वीडियो दिखाने का मक्सद यह है कि आप लोगों के सुईधा के लिए अच्छा हो कि आप लोगों यदि उलुए में रहते हैं आप लोगों के लिए बहुत अच्छा डेट है तो मैं सोचा चलो अगर यदि आप लोग नहीं आये होंगे तो आप लोगों के लिए अच्छा होगा इसलिए एक छोटा सा मैंने फ्लिप्सूट किया और आप लोगों को दिखाया तो बताइएगा जरूर यह वीडियो आपको कैसा लेगा